नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चनल मिस्टर एस भी क्लासिस में चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहला प्रेशन है सिंद परविजय प्राप्त करने वाले अरब सैना के सैनापते का नाम बताए और अरब सैना का पहला सैना पते कौन था वो मुहमद बिन कासिम ठीक नेक्स्ट पर्सन सुल्तान महमूद कहां का सा सकता तो सुल्तान महमूद दोस्तों गजनी का सा सकता ठीक मुहमद गजन भी विश्कों बोलते हैं नेक्स्ट वन त्राइन की दूसरी लड़ाई में प्रत्वी राज को किस ने प्राजित किया तो त्राइन की दूसरी लड़ाई किस के साथ हुई थी पहली भी किस के साथ हुई थी दोनों एक साथ हुई थी तो मुहमद गोरी ठीक है मुहमद गोरी के साथ दोनों तो यह option number क्या रहेगा B is right answer तराइन के दूसरे युद में रहा था तो क्योंकि 1100 क्याणवे में तो जैसे तराइन का पहला युद हुआ था उसमें प्रत्विराज चोहान की विजे हुई थी और तराइन का जो दूसरा युद हो ग्याराज बनवे में हुआ था ठीक है उसमे महमद गोरी जीत गया था और प्रत्विराज चोहान हार गये थे नेक्स्ट पर्सन किस लड़ाई ने महमद गोरी के लिए दिल्लिक सेत्र खोल दिया तो महमद गोरी ने किस के जिसमें वो जीता था उसी ने खोला तो तराइन की दूसरी लड़ाई ने ठीक है तराइन की द दुइतिय युद्ध आगे मठते हैं तराइन का दुइतिय युद्ध डैस के बीच लड़ा गया था तो तराइन का दूसरा युद्ध किसके बीच लड़ा गया था मुहमद गोरी और पृत्विराज चोहान देखिए बार बार किस तरह से चीज़ों को गुमा कर प्रशन दो जार तेरा में ठीक है दो जार छे में देखिए कब से कब तक दस साल हो गया है इसी परसन को बार-बार रिपीट किया जा रहा है तो आगे बढ़ते हैं निमलकित में से किस राजपुत राजा ने मुहम्मद गोरी को पहली बार हराया था तो मुहम्मद गोरी को किस ने राया था पहले युद में मुहम्मद गोरी आर गया था तो पहला युद किस के साथ हुआ था बताए तो सबसे पहले बगेल भीम ठीक है अपसन नमबर बी इस राइट अंसर तो देखिए थोड़ा सा पता दू मुहम्मद गोरी को पहली बार अनही लड़ वाड के जो सासक है भीम दूतिय ने गैरास ओठेटर में आराया था जब पहली पहली बार वो आया था उसके बाद पृतिरा चवान के साथ क्या है उनके लड़ाई हुई थी नेक्स्ट निमलकित में से किसका मिलान सही किया गया है तो सही मिलान किसका था इनमें से बताएए जैसे सुल्टान महमूद ने सोमनात को लुटा था मुहमद गोरी सिंद परविजय अलाउदिन खिल जी बंगाल बिन तुगलक क्या थे चंगेश कहा का करम कौन से इनमें से सही है तो option number c केवल एक ठीक है सुल्टान महमूद ने क्या था सोमनात का मंदिर लुटा था गुजरात के अंदर ठीक है सुल्टान महमूद ने लुटा था यहाँ पर भी मैं आपको उटा दू option number c next person number nine दिल्ली सल्तनत का उदारक कौन था तो दिल्ली सल्तनत का उदारक राजा कौन था यानि कि यह वो थोड़ा सा क्या था उदार था लोगों के परती ठीक है तो यह है इल्टु तमिश इल्टु तमिश, option number C is right answer इसको उदारक राजा माना जाता है नेक्स्ट पर्शन नंबर 10 नेमित मुद्रा जारी करने वाला और दिल्ली को अपने सामराज़े की राजदा निगोशित करने वाला दिल्ली का पर्थम सुल्तान कौन था तो कौन था दोस्तों आप्शन नंबर D इल्टू तमिस ठीक है इल्टू तमिस आपको बता दूँ के जैसे जो सासक बना था कुतूब दिन एबक पहला ठीक है दिल्ली का सासक बना था लेकिन उसने दिल्ली को राजदानी नहीं बनाया था उसने लाहूर को अपनी राजदानी बनाया था लेकिन दिल्ली अंडर में उसके आ गई थी पहली बार ठीक है कुत से गिर कर मर गया था तो उसके बाद इल्टु तमीस ने जब राज किया था उसने दिल्ली को अपनी राजदानी बनाया था ठीक है आगे बढ़ते हैं चंगेज खान ने जलालुदीन का पीछा करते वे किसके सासनकाल में बारत की सीमा उप्राकरमन किया था तो चंगेज खान पूची गई है तो यह था इल्टु तमीस ठीक है इल्टु तमीस लेकिन इल्टु तमीस ने क्या था जलालुदीन को क्या था संग्रक्षन नहीं दिया था क्योंकि उसको पता था अगर जलालुदीन को मैंने अपने यहां पर रख लिया तो चंगेज खान अमारे उपर आक एक सम्हू चिहलगानी के विनास का सिरे दिया जाता है तो चहलगामी जो एक पर्था चलाई गई थी ठीक है गुलामंच में चालीस राजाओं का एक सम्हू होता था ये मान लीजिये ठीक है तो उसको किस ने समाप्त कर दिया था तो उसको किस ने समाप्त किया था ये था बल हम उता था चहलगामी ठीक है ये परसंबी बहुत बार पूछा जाता है भोत ज्यादा आगे बड़ते हैं परसी थे फार्सी तयुहार नो रोज गाप पर वरतन किसने किया था है नो रोज किसने चला था ये भी बल भणने चलाया thankfully ये देखिए फिर से वोई चीज है 40 के रूप में विख्यात तूर्की सामन्तों की संकती सक्ती को भंग करने वाला पर्थम दिल्ली सुल्तान को उन था तो चहल गामी को ही किसने भंग गिया था बल्बन ने किया था सबको पता है अभी अभी में इसके बारे में पड़ा नेक्स्ट पर्शन रज्या सुल्तान किस की बेटी थी तो रज्या सुल्तान दोस्तों किस की बेटी थी ये है इल्तुतमिस की ठीक है इल्तुतमिस ने रज्या सुल्तान को अपना सामर रज्या सोपा था लेकिन जल्दी ही क्या है रजय सुल्टान को मार दिया गया था उसी के भाईयों ने क्यों कि उसने एक पंजाब में एक सरदार थे, सरदार मुख्या यानि के ठीक उस मुख्या से साधी कर ली थी अपगान मुख्या था कोई नेक्स्ट बार्त की पर्थम महिला साशक कौन थी तो बार्त की पर्थम महिला साशक रजय सुल्टान थी बहुत पुराना परसन है और देखो अब दा किस चीज़ को repeat किया जा रहा है इस ठीक है, बार-बार पूछा जा रहा है यह परसन भी रजय सुल्टान आगे बढ़ते हैं नमबर 17 वे दो वन्सज कौन थे जिन्नों ने खिलजी सासकों से ततकाल पहले और बाद में सासन किया यहनि कि खिलजियों से पहले और खिलजियों के बाद तो यह थे गुलाम और तुगलक ठीक है खिल्जियों से पहले गुलाम क्या वंस था और खिल्जियों के बाद में तुगलक वंस था नेक्स्ट दिल्ली के खिल्जी सुल्तान थे तो दिल्ली के खिल्जी सुल्तान कौन थे इन में से तो ये थे तुरक ठीक है तुरक सुल्तान थे नेक्स्ट स्वयम को दूसरा सिकंदर यानि कि सिकंदर सानी कहने वाला सुल्टान कौन था सिकंदर सानी कि उपादी दोस्तो किस ने ली थी तो ये किस थी dulci भीजिया को शिकंदर शानी भी बोला जाता था, और किस नंबर भी is right answer, का अलाओधिन खील ती ने इसीनी इसके बारे में और भी यह बार ब़ार दो तिन बाते पूछी जाती है कि जैसे आलाओधिन खील था ठीक है उसने क्या किया था अपने गोडों को दागने की परथा चलाई थी सीधा पेंध देते थे सीधा खर्चा भी पूछे जाते हैं बार बार में तो ये थी आज के महतवपूर्ण 20 प्रशन ठीक है तो उमीद आप लोगों को पसंद आएंगे पसंद आते हैं तक चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों के साथ सेर कीजिए आज के लिए इतना ही Thank you very much